A1 Himachal देख रहे सभी दर्शकों को नमस्कार, मैं हूं आपके साथ शिवानी हंस। मंडी लोकसभा क्षेत्र से बीजेपी के प्रत्याशी कंगना रनौत ने एक टीवी न्यूज चैनल को दिए इंटरव्यू में बड़ा बयान दिया है, जिसके बाद न सिर्फ राजनीति बल्कि बॉलीवुड इंडस्ट्री में भी चर्चाओं का बाजार तेज हो गया है। जी हां, कंगना रनौत ने अपने बयान में कहा है कि अगर वो चुनाव जीत जाएगी तो बॉलीवुड को अलविदा कह देगी और अपने लोकसभा क्षेत्र वासियों की सेवा में जुट जाएगी। कंगना के इस बयान के बाद कई तरह की प्रतिक्रिया सामने आ रही है, कई नेताओं और राजनेताओं ने बयान दिया है। वहीं जब एक न्यूज एजेंसी के रिपोर्टर ने इस पर सवाल पूछा कि इसमें कितनी सच्चाई है कि वो चुनाव जीतने के बाद बॉलीवुड को छोड़ देगी, इस पर प्रतिक्रिया देते हुए कंगना रनौत अपनी बात से पलट गई। उन्होंने कहा है कि इस पर फैसला लेना बहुत जल्दबाजी होगी, अभी बहुत सारी फिल्में उनकी पेंडिंग है जिस पर काम होना बाकी है। तो किस तरीके से अपने बयान से यहां पर कंगना रनौत पलटती हुई नजर आई, आप खुद ही सुन लीजिए।
क्वेश्चन है। नेचुरली एक हर चीज़ें अपना एक I think रास्ता अपने आप खोज लेती हैं। अगर लोगों ने मुझे जिम्मेदारियां दी और मुझे और जिम्मेदारियां मिली अगर केंद्र से, तो जो मैं अपना पूरा दम लगा दूंगी, पर अभी एकदम से तो खैर इंडस्ट्री नहीं छोड़ी जा सकती, मेरी काफ़ी फिल्म्स पेंडिंग है। तो देखिए, एजुकेशन अगर सिर्फ स्कूल में ही होती तो इसका मतलब हमारे जो आज तक की जितनी पुश्तें हुई हैं उन्होंने तो कुछ किया ही नहीं। जो भी जितने आप इतने बड़े-बड़े काम दुनिया में आज तक हुए हैं, you know, चाहे हमारे खाने को लेकर हो, चाहे हमारे मंदिरों को लेकर हो, चाहे हमारी जो भी एक विरासत हो, पुश्तैनी विरासत हो, तो ऐसा थोड़ी होता है। इंटेलिजेंस जो है वो जो इंसान अपनी ज़िंदगी को एक स्कूल समझता है, वो इंसान हर तरीके से जो है वो हर दिन सीखते हैं, और जो हर दिन सीखते हैं वो practical knowledge on the spot लेते हैं। तो खैर डिग्री की एक अपनी अहमियत है, अपने आप को स्कूल भी जाना चाहिए, पढ़ाई करनी चाहिए, लेकिन उस, आपने उस पढ़ाई से क्या सीखा वो तो समझ ही आ रहा है कि उन्होंने कुछ ज़्यादा खास तो सीखा नहीं उन पढ़ाई से, क्योंकि आज तक जो है उनका जो नाम है अपने पिताजी के ही जो विरासत है, राजनीतिक विरासत, उसके ही करके हुआ है। तो अब वक्त आ गया है वो जितनी भी डिग्रियां इकट्ठी की हैं, जितने भी बड़े-बड़े संस्थानों पे गए हैं, जितना भी पैसा उस पर खर्च हुआ है, अब उसका कुछ परिणाम दिखना चाहिए जनता को, है ना। हमारे जो नेता प्रतिपक्ष हैं जयराम जी, वो चहीते हैं इस क्षेत्र के, इनके अपने क्षेत्र का के ये बेटे हैं, तो नेचुरली ये बीजेपी का गढ़ है और भारतीय जनता पार्टी ने यहाँ बहुत अच्छा परफॉर्म किया है जयराम जी के करके, तो हमें काफ़ी उम्मीदें हैं यहाँ से।
लेटेस्ट वीडियोस के लिए अभी सब्सक्राइब करें A1 Haryana को और प्रेस करें बेल आइकन ताकि सभी अपडेट्स आपको मिले सबसे पहले।